तो दोस्तों मेरा नाम है राहुल, स्वागत है आपका टेक्निकल वर्क यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको table fan, exhaust fan, cooler या फिर किसी भी मोटर का थ्री वायर कनेक्शन Capacitor के साथ कैसे करना है इस वीडियो में बताने वाला हूँ। इस वीडियो की सहायता से आप किसी भी 3 वायर मोटर का कनेक्शन Capacitor के साथ आसानी से कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर जो आपको ये मोटर दिखाई दे रही है इसके अंदर से तीन आपको वायर दिखाई दे रही है जो कि वाइंडिंग के अंदर से आई है। पहले ब्लैक वायर, दूसरी रेड वायर, तीसरी जो है येलो वायर है। हर मोटर में अलग अलग कलर की वायर वाइंडिंग से निकलती है। किसी भी कलर की वायर हो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। सबसे पहले हमें इसमें ये चेक करना होता है जो तीन वायर इसके अंदर से निकलती है वाइंडिंग में से, उसमें कॉमन वायर कौन सी है, रनिंग कौन सी है और स्टार्टिंग कौन सी है। अगर आपको इसमें कॉमन वायर का पता चल जाता है तो आप किसी मोटर का कनेक्शन आसानी से कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर इसे चेक करने के लिए मैंने एक्सटेंशन बोर्ड ले लिया है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर इसे जो तीन वायर आपको दिखाई दे रही है इसको चेक करने के लिए हमें सीरीज टेस्ट लैम्प बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने इस वायर को इस टाइप से कर दिया ताकि ये वायर चेक करते समय एक दूसरे से टच ना हो। तो अब हमें क्या करना है, यहाँ पर सीरीज टेस्ट लैम्प बनाना है। तो सीरीज टेस्ट लैम्प बनाने के लिए देखिए मैंने बल्ब होल्डर ले लिया है और यहाँ पर वायर वैसे ही कनेक्ट हो रखा है जैसे कनेक्ट होता है होल्डर में। कई लोगों के कमेंट आते हैं कि हम सीरीज टेस्ट लैम्प कैसे बनाएं और मोटर को कैसे चेक करें। तो यहाँ पर सीरीज टेस्ट लैम्प बनाना बहुत ही आसान है। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर बल्ब होल्डर को चेक करके दिखाता हूँ। यहाँ पर बल्ब होल्डर वर्क कर रहा नहीं कर रहा। देखिए यहाँ पर जैसे मैंने इसके वायर को लगाया तो जो हमारा बल्ब जल रहा है। अब हमें सीरीज टेस्ट लैम्प बनाने के लिए क्या करना है, एक तार का टुकड़ा और लेना है। देखिए मैंने इस टाइप से ले लिया है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर जो होल्डर के दो तार दिखाई दे रहे हैं उसमें से किसी एक तार को हमें क्या करना है, सॉकेट में लगा देना है और जो दूसरा तार है उसको अच्छी तरह से हाथ में पकड़ लेना है ताकि करंट ना लगे। देखिए इस टाइप से मैंने इस ब्लैक वाले तार को पकड़ लिया है और इस रेड वाले वायर को मैं यहाँ पर सॉकेट के एक टर्मिनल पर लगा देता हूँ। देखिए यहाँ पर एक तार हमारा होल्डर का लग चुका है। अब जो हमने तार का टुकड़ा लिया था उसे क्या करना है, एक साइड को हमें हाथ में सही से पकड़ लेना है और जो दूसरा साइड है इसका हमें क्या करना है, इसमें सॉकेट के दूसरे टर्मिनल पर लगा देना है। इस टाइप से देखिए मैंने लगा दिया है। अब हम एक बार चेक करते हैं। देखिए यहाँ पर दोनों वायर को टच करते हैं, देखिए बल्ब जल रहा है, इसका मतलब हमारा सीरीज टेस्ट लैम्प वर्क कर रहा है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर मोटर की तीनों वायरों को चेक करना है एक एक करके। देखिए यहाँ पर ब्लैक और रेड पे लगाते हैं, यहाँ पर जो बल्ब है वो तेज जल रहा है। अब हम ब्लैक और येलो वाले वायर पे लगाते हैं। देखिए यहाँ पर जो बल्ब काफ़ी कम जल रहा है। अब हम रेड वाले वायर और येलो वाले वायर पे एक बार लगा के चेक करते हैं। देखिए यहाँ पर रेड और येलो पे लगाया, यहाँ पर जो बल्ब है काफ़ी तेज़ जल रहा है। तो चलिए एक बार और चेक करते हैं, फिर आपको इसके कनेक्शन बताता हूँ। और यहाँ पर देखिए सबसे पहले हमने क्या किया था, यहाँ पर ब्लैक वाले और रेड वाले वायर पे लगाया तो यहाँ पर जो बल्ब है काफ़ी तेज़ जल रहा है। और जब हम इस रेड वाले और येलो वाले वायर पे लगाते हैं, देखिए बल्ब काफ़ी तेज़ जल रहा है। और जब हम इस ब्लैक वाले और येलो वाले वायर पे लगाते हैं तो क्या है, बल्ब क्या है यहाँ पर काफ़ी कम जल रहा है। तो यहाँ पर क्या है, जो येलो वाली और ब्लैक वाली वायर है वो एक स्टार्टिंग की है और एक रनिंग की है। इस वजह से यहाँ पर जो सीरीज टेस्ट लैम्प का जो बल्ब है काफ़ी कम जल रहा है। और इसके अलावा जो यहाँ पर रेड वाली वायर है वो क्या है, यहाँ पर हमारी कॉमन की वायर है। जिन दो वायर पर सीरीज टेस्ट लैम्प का बल्ब कम जलता है तो उसके अलावा जो तीसरी वायर होती है वो कॉमन की होती है। देखिए यहाँ पर मैंने दोबारा टच किया, यहाँ पर तो यहाँ पर जो सीरीज टेस्ट लैम्प का बल्ब काफ़ी कम जल रहा था, इसका मतलब ये कि यहाँ पर जो पीला वाला तार है और काला वाला तार है यहाँ पर रनिंग और स्टार्टिंग का है, और इसके अलावा जो तीसरा तार बचा है यहाँ पर ये रेड वाला यहाँ पर कॉमन का है। तो इस टाइप से हमें क्या करना होता है, कनेक्शन जब हम करते हैं मेन कनेक्शन, तो जो Capacitor के कनेक्शन होते हैं वो स्टार्टिंग और रनिंग के वायर में ही कनेक्ट होता है। हम कॉमन के वायर से कभी भी Capacitor की वायर कनेक्ट नहीं करते। तो देखिए यहाँ पर मैंने एक ब्लैक वायर से कनेक्ट कर दिया Capacitor का वायर, और यहाँ पर जो येलो वाला वायर था इस Capacitor के वायर से यहाँ पर मैंने कनेक्ट कर दिया। कनेक्शन करते समय हमें ध्यान देना है कॉमन की वायर को Capacitor की वायर से कनेक्ट नहीं करना है। तो चलिए अब इसके मेन सप्लाई को कनेक्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने एक मेन सप्लाई की वायर ले ली जिसमें एक लाल और काला आपको तार दिखाई दे रहा है। इसमें हमें क्या करना है, किसी भी एक तार को यहाँ पर कॉमन की वायर से कनेक्ट कर देना है। तो देखिए यहाँ पर जो लाल वाली कॉमन की वायर थी वो मैंने मेन सप्लाई के लाल वाली तार से कनेक्ट कर दी है। तो इस टाइप से हमें क्या करना है, जब भी हम मेन सप्लाई का कनेक्शन करते हैं तो हमें क्या करना होता है, कॉमन की एक वायर को मेन सप्लाई की एक वायर से कनेक्ट कर देना होता है। इसके बाद हमारा जो मेन सप्लाई की एक वायर बची है और यहाँ पर दो तार आपको दिखाई दे रहे हैं Capacitor के साथ जो कनेक्ट हो रखा है, एक पीला तार एक काला तार। हमें क्या करना है, दोनों में से किसी भी एक तार से इस ब्लैक वाले वायर को कनेक्ट कर देना है। उसके बाद फिर इसकी डायरेक्शन चेक करनी है, हमारे मोटर की डायरेक्शन सीधी है कि उल्टी है। कुछ मोटर क्या होता है घड़ी की सीधी डायरेक्शन में चलती है, कुछ जो मोटर होती है वो घड़ी की उल्टी डायरेक्शन में चलती है। तो हमें चेक कर लेना है, पंखड़ी के हिसाब से आपको पता चल जाएगा हवा दे रही कि नहीं दे रही है। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक वायर को, ब्लैक वाली वायर को मैंने Capacitor की इस पीले वाले तार से मैंने कनेक्ट कर दिया। अब हम एक बार चेक करते हैं यहाँ पर जो इसका डायरेक्शन है वो कैसा है। अगर डायरेक्शन इसकी उल्टी है तो हम इसको फिर दोबारा सीधा कर सकते हैं। तो पहले हम चेक कर लेते हैं यहाँ पर इसकी जो डायरेक्शन अभी कैसी है। तो यहाँ पर देखिए मैंने दोनों वायर पर टेप लगा दिया है। मोटर में भी पंखड़ी नहीं लगी जिसकी वजह से हमें डायरेक्शन पता नहीं चल पाएगा। तो यहाँ पर मैं एक टेप लगा देता हूँ जिससे मोटर चलने पर इसकी डायरेक्शन पता चल पाए। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक टेप लगा दिया है और हम इसके तार को कनेक्ट कर देते हैं। तो यहाँ पर मैं सॉकेट में इसके दोनों तार को कनेक्ट कर देता हूँ और फिर हम इसकी सप्लाई को ऑन करते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने कनेक्ट कर दिया है। अब इसकी सप्लाई को ऑन कर देते हैं। देखिए यहाँ पर जो हमारा मोटर है वो चलने लगा है और यहाँ पर जो इसकी डायरेक्शन है वो देखिए यहाँ पर घड़ी की चलती दिशा में क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चल रही है मोटर। देखिए एक बार और आपको बंद करके दोबारा चालू करके दिखाता हूँ। देखिए जो डायरेक्शन है वो क्लॉकवाइज है। अगर आपको लगता है यहाँ पर जो आपकी मोटर है वो उल्टी चल रही है तो आपको इसकी डायरेक्शन कैसे सीधी करनी है उसके बारे में बताता हूँ, या फिर आपको इस टाइप से पता चल जाएगा आपकी जो पंखड़ी है वो हवा दे रही है कि नहीं दे रही है। अगर हवा नहीं दे रही इसका मतलब उल्टी चल रही है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर जो हमने पीले वाले तार पे यहाँ पर मेन सप्लाई की दूसरी वायर को कनेक्ट की थी उसको हमें क्या करना है वहाँ से निकाल देना है। और यहाँ पर जो Capacitor की जो दूसरी वायर है जिस पे हमारी ब्लैक वाली वायर कनेक्ट थी उस पर हमें कनेक्ट कर देना है। तो यहाँ पर जो ब्लैक वाली वायर थी इस पर हम कनेक्ट कर देते हैं। और कनेक्शन करते समय हमें ध्यान रखना है जो हमने मेन सप्लाई की एक वायर कॉमन वाले वायर पे कनेक्ट की थी उसको हमें चेंज नहीं करना है, उस पर वैसे ही रहने देना है। और यहाँ पर देखिए मैंने पीले वाले तार से मेन सप्लाई की दूसरी वायर को निकाल कर यहाँ पर ब्लैक वाले वायर से कनेक्ट कर दिया है।
जब भी हम मोटर की डायरेक्शन को चेंज करते हैं तो हमें ये ध्यान देना है जिस वायर पे Capacitor की वायर कनेक्ट हो रखी है और जो हमने इसमें मेन सप्लाई की जो दूसरी वायर कनेक्ट कर रखी है उसमें से निकाल देना है और Capacitor की जो दूसरी वायर है उसके साथ कनेक्ट कर देना है, तो जो इसकी डायरेक्शन होगी वो सीधी हो जाएगी, जैसे कि मैंने इस वीडियो में बताया है। अगर आपको फिर भी इसके Connection करने में प्रॉब्लम आ रही है तो आप Comment करके पूछ सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए हम इसे चेक करते हैं, तो यहाँ पर देखिए दोनों वायर को लगा दिया है। देखिए जैसे मैंने ऑन किया यहाँ पर जो इसकी डायरेक्शन चेंज हो गई है, यहाँ पर एंटी क्लॉकवाइज चल रही है, जिसे हम घड़ी की उल्टी दिशा कह सकते हैं। यहाँ पर घड़ी की उल्टी दिशा में चल रही है, तो आपको चेक कर लेना है यहाँ पर जो आपकी मोटर की डायरेक्शन है वो इस टाइप से है या फिर क्लॉकवाइज है या एंटी क्लॉकवाइज है। आपको इसकी पंखड़ी से अंदाज़ा मिल जाएगा, या फिर अगर आपकी मोटर हवा दे रही है तो इससे भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं आपकी मोटर सीधी चल रही है उल्टी चल रही है। अगर आपको इसकी डायरेक्शन में प्रॉब्लम आ रही है, डायरेक्शन उल्टी चल रही है, मोटर उल्टी चल रही है, तो आपको क्या करना है, Capacitor पे जो मेन सप्लाई की हम वायर कनेक्ट करते हैं उसको बस इंटरचेंज करना है और कॉमन की वायर को हमें नहीं छेड़ना है। तो यहाँ पर हमारा जो Connection था कंप्लीट हो चुका है। दोस्तों अगर आपको फिर भी इसके मोटर के Connection करने में प्रॉब्लम आ रही है तो आप Comment करके पूछ सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe कर देना और इस बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, जिससे नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।